पूरवत्तर रेलवे को अनरक्षित एक्स्प्रेस ट्रेनों के संचालन के लिए नोटिफिकसन जारी किया गया है जिसके तहत 28 जोड़ी ट्रेन चलने सुरू हो गई है गोरगपूर नोतन्वा और गोंडा लूप लाइन पर भी पैसेंजर ट्रेनों का संचालन सुरू कर दिया गया है इसके अलावा लकनाव बरोनी ट्रेन भी सुरू कर दी गई है जिससे यात्रियों को अब यात्रा करने में काफी आसानी हो जाएगी इसके संबंद में पूरवत्तर रेलवे की सीपियारो पंकच कुमार सिंग ने बताया कि पैसेंजर ट्रेन चलने से यात्रियों को काफी सुविधा होगी उन्हें अपने गंतव्य तक जाने में आसानी होगी इस संबंद में गुरवत्तर रेलवे के मुखी जनसंपर्क अधिकारी पंकच कुमार सिंग ने कहा ये जो अनारक्षित एक्सप्रेस टेने है ये चार मार्श से पूरवत्तर रेलवे पर सबसे पहले इजर नगर मंडल पर शुरू की गई थी और अभी लगवग 27 जोड़ी पसंजर टेने 28 जोड़ी पसंजर टेने चलाई जाने की अधिसूशना जारी कर दी गई है जो अगर गोरवपूर से बात करें तो गोरवपूर से जो गोंड़ा लूप लाइन पर पसंजर टेन चलती थी उसको स्टार्ट करने के लिए नोटि अभी तो फिलाल जो हम लोग देखते हैं कि अगर वेटिंग लिस्ट हो गए रहे किसी पर्टिकुलर रूट पे जादा रहती है तो उस उन टेनों में हम लोग रिशनल कोच लगा के पहले उसको देखते हैं तो जैसे पसंजर्स की मांग होती है वो देखा जाता है ऐसे माह हम लोग चलाते हैं जहां से भी मांग आ रही थी जैसे अभी यह अनारक्षित एक्सप्रेस्टेन की लगातार मांग कई जगह से आ रही थी तो उसको ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने जैसा कि मैंने अभी बताए कि 28 जोड़ी गाड़ियां शुरू कि यह स्की गई है और जिन में से कुछ अभी चलेंगी सोचना जारी हो गई है साथी साथ जो है लखनो बरावनी की बहुत दिन से बात चल रही थी लोग डिमांड कर रहे थी कि इस टेंग को चलाया जा तो इस टेंग को भी है चलाने है तो सोचना जो हमनों ने नोटिस जारी कि अब से वाली गाड़ी जो है 05204 ये 23 मार्श से अगले आधेश तक चलेगे